एयरटेल के सीईओ का कहना है कि लोगों को यहाँ पे eSIM यहाँ पे यूज करनी चाहिए, क्योंकि अगर आपका मोबाइल eSIM के साथ और खो गया तो उससे आप आसानी से यहाँ पे ट्रैक कर पाएंगे और जिस कारण से आपका जो फोन है वो ज्यादा यहाँ पे सिक्योर रहेगा। लेकिन बात करें तो पिछले कई सालों से eSIM ऑलरेडी अवेलेबल है, यानी कि सबसे पहले मोबाइल फोन में eSIM यहाँ पर पॉपुलराइज हुई थी आज से पांच साल पहले, जब iPhone 10s, 10s Max यहाँ पर आए थे और तब एप्पल ने eSIM की फंक्शनलिटी को निकालता और उसके बाद काफी सारे कंपनीज ने अपने फोन्स के अंदर eSIM वाली फंक्शनलिटीज को बिल्ट इन किया। लेकिन सवाल ये आता है कि आखिर आज के समय में जो eSIM होती है वो इतनी पॉपुलर क्यों नहीं है और ज्यादातर जो लोग है ना वो पुरानी सिम को ही यूज करना पसंद करते हैं और इतने सालों के बाद भी जो eSIM रहती है वो यहाँ पे mainstream नहीं हो पाई। चलिए सबसे पहले eSIM के बारे में बता देता हूँ। eSIM का मतलब Embedded SIM है और इसका मतलब ये कि जो सिम रहेगी वो आपके डिवाइस के अंदर डिजिटली स्टोर की जाएगी, जिसके अंदर सिक्योर तरीके से मोबाइल फोन के अंदर रहेगी, इंटरनेट के थ्रू डाउनलोड कर दी जाएगी आपके मोबाइल फोन के अंदर और उसके बाद इसको आप नॉर्मल के तरीके से यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और eSIM के साथ लोगों को ये लगता है कि मोबाइल फोन में ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जैसे आप नॉर्मली एक सिम कार्ड के साथ मोबाइल फोन को यूज करते वैसे यूज करते रहेंगे। Four G, five G, calling सारी चीजें बराबर चलती रहेंगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ये रेगुलर एक सिम कार्ड के जैसा है, बस बात है कि जो सिम कार्ड रहता है उसका जो डेटा रहता है वो आपके मोबाइल फोन के अंदर ही स्टोर हो गया। कई बार क्यूआर कोड स्कैन करना पड़ता है इसके लिए, या फिर कई बार इसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है और आसानी से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ये फंक्शनलिटी आज भी बहुत ही लिमिटेड मोबाइल फोन्स में देखने को मिलती है और एप्पल जब इसे लेकर आई थी तब ये टेक्नोलॉजी काफी ज्यादा नहीं थी और उस जमाने में एप्पल ने ऑप्शन दिया था कि आप एक नॉर्मल सिम चलाइए और एक eSIM चलाइए, और India में भी उस समय से eSIM का कल्चर ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है। लेकिन यूएस मार्केट के अंदर eSIM का कल्चर थोड़ा ज्यादा एडवांस किया। क्या आप लोगों को मालूम है कि आज के समय में जो नए iPhone USA में मिलते हैं उनके अंदर आपको कोई भी फिजिकल सिम कार्ड का स्लॉट देखने को नहीं मिलता है। वो आज भी अपने जो eSIM वाले होते हैं उस पर आते हैं, यानी कि उसके अंदर आप दो नंबर्स को यूज कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर आप सिर्फ eSIM को यूज कर पाएंगे, यानी कि मल्टीपल eSIM की फंक्शनलिटी यूज करिए। वहीं उसके कंपैरिजन में कुछ कंट्रीज है चाइना वगैरह जैसे, वहां पर जो iPhone मिलता है उसके अंदर आपको डबल फिजिकल सिम कार्ड के स्लॉट देखने को मिलते हैं। India में बात करें तो जितने भी मेजर टेलीकॉम ऑपरेटर है eSIM की फंक्शनलिटी को प्रोवाइड करते हैं और काफी सारे लोगों का मिसकंसेप्शन है कि सिर्फ मोबाइल फोन के अंदर eSIM देखने को मिलती है, जबकि ऐसा नहीं है। आज के समय में eSIM की फंक्शनलिटी और इंक्रीज हो चुकी है, जैसे कि मार्केट में एलटीई वॉचेस देखने को मिलती है, जैसे एप्पल की एप्पल वॉच आती है और सैमसंग की सैमसंग गैलेक्सी वॉच आती है, इसके अंदर एलटीई वाले वर्जन आते हैं। अब जब भी मैं स्मार्ट वॉच के अंदर eSIM की बात करता हूं ना, तो लोग समझते हैं कि बाहर से एक और सिम कार्ड खरीदना पड़ेगा, eSIM खरीदनी पड़ेगी, उसका रिचार्ज अलग होगा। ऐसा भी नहीं है। बेसिकली उसके अंदर सिंपल सी चीज ये रहती है कि आपके मोबाइल फोन की जो सिम रहती है ना, वही eSIM बन के आपकी वॉच के अंदर आ जाएगी, जिसके अंदर दोनों डिवाइसेस के अंदर एक ही नंबर यहाँ पे चलेगा और दोनों डिवाइसेस एक ही डेटा पैक का यूज करके इंटरनेट से कनेक्टेड रहेंगे। यानी कि अगर कॉल आएगा तो वॉच पर भी आएगा, आपके स्मार्टफोन पर भी आएगा, दोनों जगह में से कहीं पर भी उसे अटेंड कर सकते हैं। और वॉच अगर आप कहीं पहन के जा रहे हो, घर पे मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगा है, तब भी आप कॉल अटेंड कर सकते हैं, मैसेजेस देख सकते हैं, इंटरनेट से कनेक्टेड रह सकते हैं, सारी चीजें, यानी कि प्रॉपर स्टैंड अलोन एक्सपीरियंस दिया जा सकता है। आज के समय में India में eSIM और भी जगह देखने को मिलती है, जैसे कि कार्स में MG की कार्स होती है, महिंद्रा की कार्स आती है, किया की कार्स आती है, Hyundai की कार्स आती है। इनके अंदर आपको eSIM की फंक्शनलिटी देखने को मिलती है। ये कार्स इंटरनेट से डायरेक्टली कनेक्टेड है और आपको यहाँ पे फंक्शनलिटी देंगे कि कैसे आप यहाँ पे ऑन द गो इंटरनेट से कनेक्टेड रहें और आपको स्मार्ट फीचर अपडेट वगैरह प्रोवाइड करते रहे। और सिर्फ फोर व्हीलर की बात नहीं है, जो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स होते हैं ओला या एथर के, इनके अंदर भी आपको eSIM की फंक्शनलिटी देखने को मिलती है। eSIM देखा जाए तो पॉपुलर हुई है India के अंदर, ऐसा हम नहीं कह सकते, डिवाइसेस के अंदर पॉपुलर हुई है, लेकिन फिर भी वही एक सवाल आता है कि मोबाइल फोन्स के अंदर इतनी पॉपुलर क्यों नहीं हो पाई। देखो, सबसे पहले बात करना चाहूंगी जो कंपनी है आखिर eSIM को इतना प्रमोट क्यों कर रही है। जैसे कि एयरटेल की बात करें, एक मेन रीजन तो यही है कि लोगों को सिक्योर एक्सपीरियंस मिलेगा कि अगर मोबाइल फोन खो जाएगा तो आसानी से ट्रैक किया जा सकता है। लेकिन एक और बात आती है कि आज के समय में कंपनीज को ना सिम कार्ड बना पाना थोड़ा सा महंगा भी पड़ रहा है, प्लस उसको शिप करना, उसको रखना, उसकी भी कॉस्ट आती है, क्योंकि टेक्निकली काफी सारी कंपनीज आज के समय में फ्री में सिम कार्ड को बांटती है और उनके लिए वो महंगा सौदा है, क्योंकि सिम कार्ड के अंदर प्लास्टिक सिलिकॉन के साथ थोड़ा बहुत गोल्ड भी आपको यहाँ पे यूज होता हुआ देखने को मिलता है। eSIM के साथ दिक्कत ये कि आज के समय जो फंक्शनलिटी है ना, ये सिर्फ और सिर्फ महंगे फोन्स पे देखने को मिलती है। USA के अंदर बात करें तो ये चीज सिर्फ इसलिए पॉपुलर हो पाई क्योंकि वहां मेजरली iPhone सेल होता है और iPhone अगर ज्यादा से ज्यादा बिक रहा है, वो eSIM लेकर आ रहा है, तो लोग भी eSIM को यहाँ पे यूज करेंगे। India के अंदर मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा है, जो स्मार्टफोन्स होते हैं वो बहुत ही ज्यादा डिफरेंट आते हैं और बहुत सारे स्मार्टफोन्स को लोग यहाँ पे यूज करते हैं और जो मेजोरिटी smartphones India में बिकते हैं उनके अंदर eSIM की फंक्शनलिटी आती ही नहीं है। यानी कि अगर हम बात करें दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार या तीस हजार के सेगमेंट पे, वहां पे eSIM आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए eSIM इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाया, क्योंकि यहाँ पे जब सेगमेंट आता है ना तो वहां पे डिमांड आती है लोगों की कि वो आसानी से अपना सिम कार्ड को स्विच कर सके। ज्यादातर लोगों की सोच यहाँ पर यह रहती है कि एक मोबाइल फोन मैंने लिया ना यहाँ पे, तो उसके अंदर मैं आसानी से उसको स्विच कर पाऊँ, यानी कि एक मोबाइल फोन लिया और मेरे को दूसरे पर डाला है, बस सिम कार्ड को निकाल के दूसरी जगह करना है। जबकि eSIM कार्ड के अंदर लोगों को काफी ज्यादा दिक्कतें आती है और इतना स्मूथ नहीं रहता कि आपने एक फोन से सिम निकाल के दूसरे में डाल दिया। इतनी आसानी से आप यहाँ पे चीजें नहीं कर सकते। और ये भी एक ऐसा फैक्टर है जो कि यहाँ पे काफी ज्यादा लोगों को रोकता है eSIM को मोबाइल फोन के अंदर यूज करने में, और इसीलिए लोगों के मन में थोड़ा सा डाउट रहता है eSIM को लेके। इसके साथ ही इसकी पॉपुलैरिटी India में है नहीं, और जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर से जियो एयरटेल की बात करें वो भी इस चीज को उतना ज्यादा पुश यहाँ पे नहीं करते। ये फंक्शनलिटी बहुत ही लिमिटेड फोन्स में आती है और इसीलिए जो लोग इन फोन्स को लेते हैं तब वो लोगों को अगर मल्टीपल सिम कार्ड यूज करना तभी इसका यूज करते हैं। और जो ज्यादातर जो लोग हैं आज के समय वो अपने पुराने फोन्स को भी चला रहे हैं और उनके अंदर भी आपको पता है कि eSIM की फंक्शनलिटी नहीं आती। अभी भी देखा जाए तो eSIM का जो कॉन्सेप्ट है मोबाइल फोन पे थोड़ा सा यहाँ पर नया है और धीरे धीरे यहाँ पे ग्रो कर रहा है। अब बस सिंपल सी बात है कि लोगों की नीड के ऊपर है, अगर लोगों को वाकई में जरूरत लगेगी तो काफी सारी कंपनीज वाले अपने फोन में eSIM का ऑप्शन देंगे, लेकिन काफी सारे लोग हैं वो चाहते हैं कि एक मोबाइल फोन में मल्टीपल सिम कार्ड्स को चलाया जा सके, जैसे डुअल सिम वगैरह, और वहां पे वो अपना मनपसंद का नंबर चूज कर सके, प्लस आसानी से फोन स्विच कर सके। ये एक ऐसी चीज है जिसके कारण eSIM की जो पॉपुलैरिटी वो अभी भी यहाँ पर रुकी हुई है। लेकिन इतने साल बाद भी जो eSIM है वो India में मोबाइल फोन्स के अंदर तो पॉपुलर नहीं हो पाई, लेकिन दूसरी जगह बहुत तेजी से यहाँ पे पॉपुलर हो रही है। लेकिन फ्यूचर में देखना होगा कि आखिर eSIM के साथ यहाँ पर क्या होता है। अभी के समय में प्रीमियम फोन्स के अंदर तो है, लेकिन प्रीमियम फोन्स के अलावा budget phone, mid range phone तक देखने वाली बात होगी आपको कब देखने को मिलेगा। मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो हाँ, मैंने भी eSIM को यूज किया, स्मार्ट वॉच के अंदर भी यूज किया, गाड़ी के अंदर भी यूज किया और अपने मोबाइल फोन के अंदर भी यूज किया। लेकिन मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि आप लोगों का eSIM के साथ एक्सपीरियंस कैसा है, ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.